ग्वालियर किश विश्विद्याले में सीनियर और जूनियर छात्रों के बीच जम कर हंगामा हुआ इतना ही नहीं इसके बाद उनके बीच मारपीट भी हुई आरन फानन में कॉलिज के हॉस्टल में भारी पुलिस पोर्स और यूनिवरसिटी के कुलपती मौके पर पहुँच गए इस दौरान मारपीट कर रहे कुछ छात्र मौके से भाग गए तो जूनियर छात्रों ने हॉस्टल के कुछ कमरों में तोड़ फोड़ कर दी यूनिवरसिटी के छात्रों ने बताए कि सीनियर छात्र हॉस्टल में घुस आते हैं और साथी बदमाशी भी करते हैं अभी छात बाहरी आयते तो हम अभी यूनिवरसिटी से लोटके आ रहे थे इंटर्वी चल रहे थे आए ने हैं यह थे लट मैं आफारी तो रही धेंट हों कि जा रहे दोने लहते हैं के दौरह ओर भी पॉड्म इनके जो साथ ही थे और इनने बाहरी चात्रों को जो बुलाया है उनने सब चात्रों के साथ मार पीट की है ये बाहर के लड़के थे करीब साथ आट ठीक है और हमारे यहां के चात्र थे जैदिप सिंग बदोरिया थे कुलदिप सिंग बदोरिया अरविन सिंग जादो इनके लड़कों का देखिए कुछ लड़के ऐसे हैं जिनके साथ बाहर के लड़के जो है साथ मेरे आते हैं और उनसे कुछ विवाद हुआ है अब वो लिखके दे रहे हैं जो पुलिस को दे रहे हैं उसको फरवर्ड कर रहे हैं नहीं लड़के दो तीन रहते हैं जिनके दोस्त है बाहर सीन menyre है meglio किसी न सिं het भी कभी सीनyर हो खुभी आते हैं ऐसा मतलब कभी कभार आ जाते हैं सो बार कुछ तो नियूसैंस करते हैं जूनियर होने के वालए इनको डाटते है कर्कितुम रॉम जैसा किय वैसा रहो बस ये और चुछ हुआ होगा थोड़ा मारपीट लड़कों से ले रहे हैं मारपीट करने वाले च्छात्र उनके कालिज के नहीं है तो सवाल उठता है कि कॉलिज के हॉस्टल में बाहरी चात्र घुस करते जाते हैं और अपनी मनमानी करते हैं गॉयर से न्यूज के लिए रविंदर सिंग कुश्वाहा की रिपोर्ट